हम लोग के पूर्ण विस्वास है कि न्याय मिलेगा हम लोग के उनके साथ भी न्याय होगा पिछले चार मामलों में तो बेल मिल गया था ये आश्वी मामला है इसमें भी मिलेगा न्याय मिलेगा इसमें लंबे समय के बाद लालू यादब पटना पहुंचे थे और आज सुनबाई और उनका बेल भी हो गया पाच्वा मामला है और उसके लिए सुनबाई 15 तारीक को राची हाइकोट में होना है और उसके लिए लालू यादब को सरीर आने के लिए कहा गया और लालू यादब आज राची के लिए रवाना भी हो गया लेकिन हम आपको बता दे क कि जिस तरीके से लालू यादब पटना पहुंचे थे राष्ट कारिकारनी की बैठक में उन्होंने शिर्कत किया सदस्ता भ्यान की शुरुआत की और उसके बाद आज वो राची के लिए रवाना हुए आपको बता दे कि जिस तरीके से बिहार में लगतार या कहा जा रहा थ का दरजे की मुद्दे की बात हो तो यह तमाम विश्यों पर लालू यादब रे राष्ट कारिकारनी की बैठक में चर्चा भी किया अब लालू यादब को 15 तारीक की पेशी है राची हाई कोट में उनको पेश होना है उसके लिए वो यहां से गय है दिल राची आपको बत तारीक को संभावता चर्चा हो सकता है लेकिन 15 तारीक को उनको कोट में पेश होना है लालू यादब पटना एयरपोर्ट पर पहुंचे तस्वीरों में आप जो देख रहे होगे अपने स्किन पर कि किस तरीके से लालू यादब पटना एयरपोर्ट पर पहुंचे थे और उनके साथ जो है मिशा भारती जो उनकी बड़ी बेटी है रासवा सांसद है और उनके बहुत खास माने जाने वाले भोला यादव उनके साथ वो तीन लोग यहां से राची के लिए रवाना हो चुके हैं आपको बता दे कि जिस तरीके से लालू यादव परलगतार पांच मा देखना यह होगा कि आखिरकार 15 तारी को सुनबाई क्या कुछ होगा लेकिन उससे पहले जिस तरीके से लालू यादव यहां से रवाना हुए है और जब राची पहुँचेंगे और राची में जो मामला होगा लेकिन पटना एरपोर्ट पर आरजडी के विरहायक रीत ला लालू यादव के साथ पहुचे थे रीत लाल यादव से जब मिडिया से बाच्चित की उन्होंने कहा कि जिस तरीके से लालू यादव को बुलाया गया है 15 तारी को उनकी पेसी है तो हमें पूर्न भरोसा है कि कोट उनको नियाई देगा और साती साथ रीत लाल यादव न मेहराची और कोट में उनकी सुनबाई है और सुनबाई जो है अमने उनको पूरा भरोसा है कि कोट उनको नियाई देगा सुनबाते हैं लगता है उनलोग को पूरे जनता का अशिरवाद है उनलोग के आपकिरिया है लेकिन हम लोग के पूर नीयाय मिलेगा विलकुल पिछले चार मामलों में तो बेल मिल गया था ये आफरी मामला है इसमें भी मिलेगा नहीं मिलेगा इसमें बिलकुल